और मुखिमंतरी डॉक्टर मोहन यादफ ने बड़ा बयान दिया है बीना दौरे से पहले CM का जिला बनाने को लेकर एक बड़ा एलान उनकी और सक किया गया सरकार का परिसीमन आयोग नए जिले बनाने पर अध्यान करेगा ये बड़ा बयान दिया है मुख्यमंत्री मोहन यादव ने रिटाइड आयेस मनोर शिवास्तों की कमेटी आपको बता दिया इसका आध्यान करेगी जिला मुख्यालय दूर होने की समस्या पर कमेटी सौपेगी अपनी रिपोर्ट तो जैन इंदोर संभाग की विसंगतियां भी यहाँ पर आप दूर करेगी सरकार आज बीना से लाडली बहनों के खाते में राशी ट्रांसफर भी करेंगे मुख्यमंत्री मोहन यादव तो 1574 करोड रुपे की यहराशी जो की लाडली बहनों को देनी जा रहे हैं आज लाडलीयों की खाते भरने वाले हैं क्योंकि आज आपको बता दी मुख्यमंत्री मोहन यादव यहराशी ट्रांसफर करेंगे क्रशी उपश्मंडी बीना में राजस्तरे कारप्रम आयुचन होना है और इसी कारप्रम में शिर्कत करने के लिए मुख्यमंत्री मोहन यादव का बीना दोरा है तो 1.29 लाख बहनों के खाते में यहराशी ट्रांसफर की जाएगी बीना में इसके साथ ही कई विकास कारियों का भूमी पूजन और लोकारपन भी मुख्यमंत्री मोहन यादव की ओर से किया जाएगा जिले तो बढ़ गए हैं लेकिन जिलों की अपनी अपनी सीमाएं कम जादा है या कई विसंगती पूर्ण है कई लोगों को बहुत दूर जाना पड़ता जिला मुख्यल है जबकि पास का जिला बहुत पास में है उनके कई संभाग बड़े छोटे हो गए ऐसे कई विसंगती पूर्ण व्योस्ता के लिए हमने परिशिमन आयोग के एक नया बनाया है इस परिशिमन आयोग के माध्यम से नजदीक के स्थान को नजदीक के जिले से जुड़वा करके जनता की बहतरी के लिए जो अच्छा हो सकता वो जरूर करना है तो संभाग जिले इनका एकबर पुनर परिक्षण करना है इसमें मैंने एक आयोग बनाया है ऐसे कई बड़े जिले अभी हमारे हैं जैसे सागर, ये हमारा उजजेन, इंदोर ऐसे कई बड़े धार, बड़े बड़े जिले हैं इनके अंदर के जो अंदर के कठनाईया हैं जैसे बीना रिफाइनरी बन गई तो बड़ा एक स्थान हो गया आगे आने वाले समय में युक्ति-युक्त करण के माद्यम से इसे कई निर्णे अंदर करके इस बारे में विचार किया जाएगा तो देखिए मुख्यमंत्री मोहन यादव की ओर से जो बयान दिया गया है बीना दौरे से पहले ही मुख्यमंत्री मोहन यादव ने ये अलान कर दिया अलान यानि कि मुख्यमंत्री ने कहा है तो यहां पर यह बड़ी सौगात इसे कह सकते है बीना जिले को लेकर आप को बता दी यह बात कही जई है जिला मुख्यालै दूर होने के चलते समस्या जो Elijah खो रही है बीना दोरे से पहले CM का ये बयान सामने आया है सरकार का परिसीमन आयोक नए जिले बनाने पर विचार करेगा इसको लेकर अध्यन करेगा बड़ी जानकारी सामने आ रही है जिला मुख्याले दूर भी है और ऐसे में लोगों की समस्याएं भी है परिशानिया होती है इसको लेकर मुख्यमंत्री मोहन यादव ने यह बयां दिया तो देखे मुख्यमंत्री मोहन यादव की और से ये बड़ी बात कही गई है मद्वर्देश लगातार विकास के पत पर है लगातार ही आपको बता दे हर संभाव प्यास किये जा रहे हैं मोहन सरकार की ओर से कैसे मद्रदेश को विकास देना है कैसे यहाँ पर बात ये मुख्यमंत्री मोहन यादब ने कही है बीना दोरे से पहले ही ये बड़ा बयान माना जा रहा है मुख्यमंत्री मोहन यादब का इसको लेकर आपको बता दे रिपोर्ट भी तयार की जाएगी और इसके साथ ही आपको बता दे कारक्रम है क्योंकि आज लाडली बहनों के खाते में यानि कि महिलाओं को आज सरकार के ओर से एक बार फिर से बड़ी सौगात, बड़ा तौफा क्योंकि एक करोड 29 लाग बहने ऐसी हैं, ऐसी महिलाएं हैं जिनको मद्वर्देश सरकार की योशनाओं का लाप मिल रहा है लाडली बहनों के खाते में आज राशी ट्रांसपर की जाएगी जिसका इंतजार किया जाता है हर महिने की दस तारिक से पहले ही देखिए यहाँ पर लाडलीयों के खाते में पैसे आ जाते हैं और आज राज इस तरिये कारकरम का ये आयोशन है और इस योशना का लाप मद्वर्देश की बहनों को, मद्वर्देश की महिलाओं को मोहन सरकार की ओर से मिल ले जा रहा है बड़ी ख़बर सामने आ रही है, देखें, यहाँ पर मनोश शिवास्तो नाम बताया जा रहा है जो कि आपको बता दे, रिटाइड आईयस है और मनोश शिवास्तो की कमेटी ही इसका अध्यन करेगी जिला मुख्याले दूर होने के चलते लोगों की समस्याएं बनी हुई है इसको लेकर एक रिपोर्ट तयार की जाएगी और रिपोर्ट के बाद आपको बता दे, इस पर काम दी शुरू हो जाएगा वोपाल से बड़ी जानकारी सामने आ रही है मोहन सरकार के और से एक बार फिर से ये बड़ा फ्रसला मत्रवर्देश के विकास के लिए सरकार का परिसीमन आयूग नई जिले बनाने पर अध्यन गरिगा और संदीब सहियों की हमारे साथ जुड़ रहे है संदीब देखे आज महिलाओं के लिए तो बड़ा दिन है बहनों के लिए बड़ा दिन है क्योंकि राशी ट्रांसफर की जाएगी मोहन सरकार की और से ये स्वाकात लेकिन उससे भी बड़ी बात ये है कि बीना के लोगों के लिए किस तरह से देखे मुक्यमंत्री मोहन यादब ने जो बयान दे दिया है दोरे से पहले ही उन्होंने जिला बनाने की बात कह दिये किस तरह से देखा जाए वैसे बीना में विवाद इस तरह का चल रहा है जाज़त देलेके उरही बीना इन दोनों को ही इन दोनों टैसीज़ों को को लेकर ही जीज़ेपी पे आ रही है और इसी लिए शायद फरकार भी इना को बनाने की कोई ने का सक्षिय है कि दूसरी तरह समस्या यह है कि पुपेंजिल सेंग जिस बिनासभा पे आता है पुरई की सेटी को भी इना बनाने की मांग की का रही है कि दूसरी पश्रोपेश में है कि पीला को बनाया जाए यह सागर और सागर के खुरई इना से यहां पर मुख्यमंतरी ने साथ करती है कि लोगों की राये के मतादलिक प्रिश्यमन आयोग रिपोर्ट देगा उस साथ दिला बनाया जाएगा तुकि मुख्यमंत्री बीला जा रहा है इसलिए लोगों की उम्मीद है कि बीला को लेगर कुछना कुछ बाज जरू करें जो परिशीमन आयोग तरह जाने से पहले ही यह बात कह रहा है तो इसलिए साथ है कि मुख्यमंत्री बीला कुछ बहुत बड़ी बात च्विला बनाने को लेकर जो परिशीमन आयोग इस तरह की रिपोर्ट देगा उसा अधार से कारवाई की जाएगी तागर बीला से काफर हुएर फुराई भीर काफर है और ऐसे महां लिकिजि इन एहम बाती है कि फुराई और बीला आ पके रिपॉर बात को है